अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट, हमारा नेक्स्ट टॉपिक है ElasticLimit and Yield Strength। ठीक है, इसमें हम stress strain curve जो है उसके बारे में बात करेंगे, जिसको फोर्स इलोंगेशन डायग्राम भी कहा जाता है। ठीक है, और कुछ मटेरियल की जो प्रॉपर्टीज़ शुरू में हमने डिस्कस की थी उनके बारे में मज़ीद जो है वो पढ़ेंगे। लेकिन इस कर्व पे बात करने से पहले जो है वो कुछ कॉन्सेप्ट जो है वो उनको दोहराना जो है वो ज़रूरी है, जिनके बारे में हम पहले पढ़ चुके हैं लेकिन दोबारा से उनको दोहराएंगे। और हम हुक्स लॉ के बारे में भी यहाँ पे पढ़ेंगे कि हुक्स लॉ जो है वो क्या होता है। ठीक है, अकॉर्डिंग टू हुक्स लॉ जो stress है ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है strain के। ठीक है, जितनी हम किसी भी बॉडी पे फोर्स जो है वो अप्लाई करते हैं तो जितनी हम फोर्स अप्लाई करते हैं उतनी stress उस बॉडी के अंदर जो है वो जनरेट होती है। ठीक है, यानी जितनी deformation होती जाएगी उतनी stress, और अगर हम जो है वो ज़्यादा deformation करेंगे तो stress भी ज़्यादा होगी। ठीक है, लेकिन एक ख़ास हद तक अगर हम ज़्यादा फोर्स अप्लाई कर देंगे तो वो बॉडी जो है अपनी ओरिजिनल हालत में वापस जो है वो नहीं जा पाएगी। ठीक है, तो हुक्स लॉ जो है ये ओबे करता है stress और strain जो है वो एक दूसरे के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हैं। ठीक है, इसको मज़ीद जो है समझने के लिए यहाँ पे हम एक वायर जो है वो ले लेते हैं। ठीक है, यहाँ से ये फिक्स है और ये इस तरह से हम इस पे फोर्स जो है वो अप्लाई करते हैं और ये जो है वो टोटल वायर की लेंथ है। ठीक है, जब हम इसके ऊपर फोर्स अप्लाई करेंगे तो कुछ टाइम के बाद हम देखेंगे कि इसकी जो लेंथ है उसमें जो है वो इजाफ़ा हो गया। ठीक है, ये देखें यहाँ पे इसकी लेंथ में डेल्टा एल जो है वो इस फोर्स की वजह से हुआ, क्योंकि इस फोर्स की वजह से इसके अंदर जो मॉलिक्यूल्स थे या जो एटम्स थे वो जो है वो stress में आ गए। ठीक है, क्योंकि जैसे ही हम ये फोर्स लगाएंगे तो इन मॉलिक्यूल्स के अंदर जो है वो एक इसी तरह की एक फोर्स जो है वो पैदा होती है जो कि चाहती है कि ये जो ओरिजिनल यानी बॉडी अपनी ओरिजिनल हालत में जो है वो वापस आ जाए, उसको कहा जाता है रीस्टोरिंग फोर्स। ठीक है, और वही जो है वो यहाँ पे stress जो है वो पैदा करती है। बिल्कुल इसी तरह जैसे हमने एक फर्स्ट ईयर में हमने स्प्रिंग का पढ़ा था कि एक स्प्रिंग को आप पकड़ के खींचते हैं तो जो F जो है ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है X के, जैसे जैसे आप फोर्स लगाते जाएंगे वैसे वैसे डिस्प्लेसमेंट जो है वो बढ़ता जाएगा और, और जो थोड़ी देर के बाद जब आप फोर्स लगाना बंद कर देंगे तो वो स्प्रिंग जो है वो वापस अपनी ओरिजिनल हालत में चला जाएगा। जिस फोर्स की वजह से वो वापस अपनी ओरिजिनल यानी कंडीशन में वापस जाता है उसको कहते हैं रीस्टोरिंग फोर्स। ठीक है, तो यहाँ पे भी मॉलिक्यूल्स के अंदर जो है ये एक यानी कि इस तरह जो है वो फोर्स जो है वो जनरेट होती है, इस फोर्स के बिल्कुल यानी आप कह रहे हैं कि ऑपोजिट, इसके मैग्नीट्यूड के बराबर, और उसी को हम stress का नाम देते हैं। जिस तरह हम ये इसको deformation खींचते जाएंगे, लंबा करते जाएंगे, मॉलिक्यूल्स में stress जो है वो उतनी बढ़ती जाएगी। ठीक है, यानी stress directly proportional to the strain, क्योंकि strain जो है ये है deformation.
Deformation, deformation यहाँ पे हम कौन सी stress और strain के बारे में बात कर रहे हैं, tensile stress और tensile strain के बारे में बात कर रहे हैं, यानी जो वन डायमेंशनल है या जो लेंथ के अलोंग है। क्योंकि पिछले लेक्चर में हमने देखा था कि stress और strain तीन टाइप्स की होती हैं। तो पहला जो था वो हमारी tensile stress थी, ठीक है। तो इस तरह से ये वाला जो है वो अब इसकी लेंथ में जो है वो इजाफा हो जाएगा। जब हम इसको, इस फोर्स को ख़त्म कर देंगे, रिमूव कर देंगे, तो इन मालिक्यूल्स के अंदर या एटम के अंदर जो stress है वो भी ख़त्म हो जाएगी और ये जो वापस जो है वो अपनी ओरिजिनल कंडीशन पे वापस जो है वो चला जाएगा, ठीक है। तो इसको कहते हैं हुक्स लॉ, यानी जितनी ज़्यादा deformation उतनी ज़्यादा जो है वो stress, ठीक है। जितनी जो है वो stress directly proportional to the strain, और, अ, stress बढ़ाएंगे तो ज़ाहिर सी बात है strain बढ़ाएंगे, stress भी जो है वो उसके साथ साथ जो है वो दोनों में इजाफा होगा। तो इसको कहते हैं हुक्स लॉ, ठीक है। अब हम जो है वो एक मटेरियल की हम बात करेंगे जिसकी हमने, अ, stress और strain curve जो है वो ड्रा करनी है, जिसको force elongation curve का भी नाम दिया जाता है। ये एक mechanical testing machine है जिसमें हम इस डिवाइस को जो है वो, अ, फिट करते हैं और फिर हम मुख्तलिफ पैरामीटर्स लेते हैं, यानी हम उसमें deformation देते जाते हैं और deformation की वजह से जो stress जनरेट होती जाती है वो भी हम डाटा कैलकुलेट करते हैं और डाटा कैलकुलेट करने के बाद जो है वो हम एक ग्राफ जो है वो ड्रा करते हैं और जो देखते हैं कि वो ग्राफ जो है वो किस तरह का होता है, ठीक है। यहाँ से तो हमें यही लग रहा है कि stress जो और strain directly proportional है तो सीधा ही लीनियर ग्राफ बनेगा, लेकिन ऐसा नहीं है। ग्राफ जो है वो थोड़ा सा चेंज बनता है और उस ग्राफ को ही हम डिस्कस करेंगे कि ऐसा क्यों होता है, ठीक है। इस ग्राफ को, अ, force elongation diagram भी कहते हैं। फोर्स इलोंगेशन इसलिए कि हम फोर्स जब लगाते हैं तो वो उसकी लेंथ में जो है वो इजाफा होता है, ठीक है। लेंथ मतलब tensile stress ले रहे हैं, कोई और टाइप की stress नहीं ले रहे हम, ठीक है। और StressStrain curve जो है वो भी इसको कहा जाता है, ठीक है। इसमें हम ये वाला जो एक्स एक्सिस है उस पे जो है वो हम strain ले रहे हैं और जो वाई एक्सिस है इस पे हम ले रहे हैं stress, ठीक है। Strain को जो है वो हम ये, उम, इस, अ, वाली, अ, ये वाले सिंबल से शो करते हैं और stress को जो है ये सिग्मा सिंबल से शो करते हैं, ठीक है। अब जब हमने इस पे ऊपर deformation जो है, यानी, अ, जैसे हमने रॉड की बात की कि हमने उसको खींचना शुरू किया, उसको डिफॉर्म करना शुरू किया, तो उसके अंदर जो stress थी उसमें भी इजाफा होना शुरू हो गया, ठीक है। तो हम ये देखेंगे कि यहाँ तक ये वाला जो पॉइंट है, ये वाली जो स्ट्रेट लाइन है, इसका यही मतलब है कि stress और strain जो है वो एक दूसरे के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हैं, ठीक है। आप ज़्यादा से ज़्यादा फोर्स अप्लाई करते जाएंगे, यानी उसको लंबा ज़्यादा होती जाएगी तो stress जो है वो भी बढ़ती जाएगी, ठीक है। और एक, अ, लम्हा ऐसा आएगा जब आप, अ, फोर्स अप्लाई करना बंद कर देंगे तो बॉडी जो है वो अपनी ओरिजिनल पोजीशन पे वापस चली जाएगी और यही जो है इसी को हुक्स लॉ जो है वो कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ये देखें ज़ीरो से लेके इस पॉइंट तक या इस पॉइंट तक, ज़ीरो से लेके ए तक स्ट्रेट लाइन यही शो कर रही है कि बॉडी जो है उसमें stress और strain जो है एक दूसरे के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, ठीक है। इसीलिए हमने इस ए पॉइंट को यानी ज़ीरो से ए पॉइंट को हमने सिग्मा पी का नाम दिया है, प्रोपोर्शनल लिमिट, या दूसरे लफ्ज़ों में यहाँ तक जो है ये बॉडी हुक्स लॉ को ओबे करती है। जितनी ज़्यादा deformation होगी उतनी ज़्यादा stress होगी, कम deformation होगी तो stress भी कम होगी, ठीक है।
और इसको कहते हैं, दूसरा इसका नाम है प्रोपोर्शनल लिमिट। प्रोपोर्शनल लिमिट भी इसलिए कि जो स्ट्रेस है ये स्ट्रेन एक दूसरे के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, ठीक है। तो यहाँ पे ये वाला जो है वो पॉइंट पहला हो गया। अब देखें इस पॉइंट पे ले जाके अगर हम ये, ये मतलब फोर्स अप्लाई करना बंद कर देते हैं तो बॉडी क्या होगी कि दोबारा अपनी ओरिजिनल पोजीशन पे वापस आ जाएगी, ठीक है। अब हम क्या करते हैं कि थोड़ा सा, थोड़ी सी डिफॉर्मेशन और यानी उसको पकड़ के और थोड़ा सा खींचते हैं और देखते हैं कि वो अब, अब क्या सिचुएशन होती है। तो पॉइंट ए से लेके बी तक, तो पॉइंट ए से लेके बी तक जो है इसको कहते हैं ElasticLimit, ठीक है। इलास्टिसिटी वाली प्रॉपर्टी जो है वो मैंने आपको पढ़ाया था कि जब आप किसी बॉडी पे फोर्स अप्लाई करते हैं और वो डिफॉर्म होती है, ठीक है, अब आप फोर्स अप्लाई करना बंद कर देते हैं, उसमें deformation जो है वो अपनी ओरिजिनल हालत में बॉडी चली जाती है। यानी जो deformation हुई थी लेंथ में हुई थी या जिसमें भी हुई थी, क्योंकि हम यहाँ पे लेंथ की बात कर रहे हैं तो मैं उसी में यानी आपको समझाती हूँ। तो क्या होगा कि जितनी लेंथ में इजाफा हुआ था, जब आप फोर्स अप्लाई करना बंद कर देते हैं तो बॉडी जो है वो अपनी ओरिजिनल लेंथ को हासिल कर लेती है। तो ऐसी प्रॉपर्टी को कहते हैं इलास्टिसिटी। तो ये देखें कि अगर ए से लेके बी तक जो है वो deformation हो रही है, लेकिन उसके बाद जो है अगर हम फोर्स अप्लाई करना यानी कि उसकी जो उसको खींचना बंद कर देते हैं तो क्या होता है कि बॉडी जो है वो दोबारा जो है वो अपनी ElasticLimit में या अपनी ओरिजिनल हालत में वापस आ जाती है। यानी ए से लेके बी तक वो पॉइंट है जब बॉडी जो है जो अपने रिगेन कर लेती है अपनी ओरिजिनल शेप को। तो ज़ीरो से ए तक प्रोपोर्शनल लिमिट और ज़ीरो से बी तक क्या हुआ, ElasticLimit, ठीक है। और इस ElasticLimit को हम सिग्मा ई से जो है वो शो करते हैं कि बॉडी यहाँ तक इलास्टिसिटी का बिहेवियर जो है वो शो करती है, ठीक है। जैसे ही हम बी से आगे जाएंगे बॉडी जो है वो इलास्टिसिटी वाला बिहेवियर जो है वो उसका ख़त्म हो जाएगा और नेक्स्ट बिहेवियर शुरू हो जाएगा जिसको कहते हैं प्लास्टिसिटी, ठीक है। जब आप किसी भी चीज़ पे बहुत ज़्यादा फोर्स अप्लाई कर देते हैं और फोर्स अप्लाई करने के बाद जब आप उसको छोड़ते हैं तो जितनी उसकी लेंथ में चेंज आ चुकी होती है वो दोबारा अपनी ओरिजिनल लेंथ में वापस नहीं आता, यानी जितनी उसकी डेल्टा एल लेंथ में इजाफा हो चुका है वो परमानेंट हो जाती है। तो ऐसे बिहेवियर को क्या कहते हैं, प्लास्टिक, ठीक है। यानी अगर बॉडी अपनी ओरिजिनल हालत में वापस आ जाती है तो ElasticLimit या इलास्टिसिटी बिहेवियर, और अगर बॉडी अपनी ओरिजिनल हालत में वापस नहीं आती तो ऐसा बिहेवियर क्या कहलाएगा, PlasticLimit, ठीक है। तो देखें बी से आगे, यानी इस बी को कहते हैं yield point, yield point कहते हैं, ठीक है। इस yield point में यानी कि वो एक ख़ास, यानी अगर हम यहाँ पे इस तरह ड्रॉ करें वो ख़ास stress जिसके बाद अगर आप मज़ीद बॉडी में स्ट्रेन देंगे या deformation देंगे तो वो परमानेंट हो जाएगी, बॉडी को, बॉडी फिर अपनी ओरिजिनल हालत में वापस नहीं आ सकेगी, बल्कि जो है वो बॉडी इसके बाद क्या प्लास्टिक रीजन में चली जाएगी। यानी उसके बाद अगर आप फोर्स अप्लाई करना बंद कर देते हैं, उसको खींचना बंद कर भी देते हैं, तो बॉडी में जो चेंज आ चुका होगा वो परमानेंट हो जाएगा, ठीक है। तो बियॉन्ड बी PlasticLimit जो है वो elastic behavior ख़त्म हो जाएगा और plastic behavior जो है वो शुरू हो जाएगा, ठीक है।
तो उसके बाद नेक्स्ट हमारा पॉइंट है सी, यानी बी से लेके सी तक, ठीक है, बी से लेके सी तक जो है इसको कहते हैं सिग्मा एम से हम शो करते हैं, इसको सिग्मा एम से शो करते हैं, ठीक है, और इसको कहते हैं प्लास्टिसिटी। जैसा मैंने आपको बताया कि बी से आगे जो है वो plastic behavior जो है वो शुरू हो जाएगा। अब इस यहाँ से लेके यहाँ तक जब भी आप कहीं भी बॉडी को जो है वो छोड़ेंगे तो बॉडी जो है वो अपनी ओरिजिनल हालत में, अपनी ओरिजिनल कंडीशन में जो है वो वापस नहीं आएगी, ठीक है, बल्कि जो उसमें deformation हो चुकी होगी वो deformation परमानेंट उसमें रहेगी। तो ऐसे बिहेवियर को जो है वो आ, आ, हम क्या कहते हैं, प्लास्टिसिटी, ठीक है। और इसको कहते हैं अल्टीमेट tensile stress. अगर हम इसको जो है वो ड्रा करें, अगर हम इसको इस पॉइंट को जो है वो यहाँ पे ड्रा करें stress वाले पॉइंट पे, तो ये आप देखें कि मैक्सिमम stress है बॉडी की, यानी पहले इससे नीचे ही stress बॉडी में थी, लेकिन अब जो है वो मैक्सिमम stress है। इसके बाद जो है वो ये देखें stress बढ़ने की बजाय जो है वो कम होना शुरू हो गई है, थोड़ा डिफरेंट बिहेवियर बॉडी शो कर रही है कि इसके बाद अगर आप उसको उसमें स्ट्रेन देते भी हैं, उसमें deformation देते भी हैं, यानी एक मतलब जो बॉडी ऊपर से जो है वो टाइट है, नीचे से आप उसको पकड़ के खींच रहे हो, उसके बाद अगर आप खींचेंगे भी तो उसमें stress जो है वो उसमें कमी आए आएगी, ठीक है। तो ये वाला जो पॉइंट होगा जिसके ऊपर stress मैक्सिमम होती है, इसको कहते हैं अल्टीमेट tensile strength, ठीक है। यानी इस तक बॉडी जो है वो plastic behavior शो करती है। उसके बाद क्या होगा कि अगर आप मज़ीद भी उस पर फोर्स अप्लाई करें, उसको खींची जा रहे हैं, उसको इलोंगेट करना चाह रहे हैं, तो क्या होगा कि इसके बाद बॉडी जो है वो फिर फ्रैक्चर कर सकती है या टूट सकती है, ठीक है। एक तो पहले परमानेंट बिहेवियर हो गया ना कि जितनी उसकी लेंथ में इजाफा होना था हो गया, लेकिन अब उसके बाद कौन सा पॉइंट आएगा कि अगर आप फिर भी जो है वो उसको खींचना जो है वो हम स्ट्रेन अप्लाई कर रहे हैं, deformation उसको दे रहे हैं, तो क्या होगा कि एक पॉइंट ऐसा आएगा कि बॉडी जो है वो फिर टूट सकती है, ठीक है। तो इसलिए यानी अगर इस तरह से है कि जैसे ये यही वही हमारे पास रॉड है, हम उसको पकड़ के नीचे से जो है वो नीचे से जो है वो ऐसे खींच रहे हैं, तो एक पॉइंट ऐसा आएगा कि यहाँ पे एक नेक सी नमूदार होगी, ऐसे ऐसे जैसे बॉडी टूटने वाली होती है, ठीक है। उसके बाद आप थोड़ा सा भी इसको खींचेंगे ना तो ये और लंबी होती जाएगी और लंबी होती जाएगी, और एक पॉइंट ऐसा आएगा कि यहाँ से बॉडी टूट जाएगी, वो ये वाला जो है वो पॉइंट होगा, ठीक है। तो डी पॉइंट जो है यहाँ पे हमारे पास ये देखें जो बी से लेके सी पॉइंट जो है ये प्लास्टिसिटी है, ये अल्टीमेट tensile strength है, यानी वो मैक्सिमम स्ट्रेंथ stress जो एक बॉडी जो है वो उसके साथ वो plastic behavior जो है वो शो कर सकती है। उसके बाद डी पॉइंट जो है, ये वाला जो पॉइंट है ये है सिग्मा एफ, इसको फ्रैक्चर पॉइंट कहते हैं। यानी इसके बाद अगर फिर भी आप उस बॉडी को जो है वो ऐसे खींचते हैं, नीचे को deformation देते हैं, तो क्या होगा, एक पॉइंट ऐसा आएगा कि बॉडी जो है वो फ्रैक्चर कर जाएगी या मटीरियल जो है वो इस पॉइंट पे आके ब्रेक हो जाएगा, ठीक है। तो देखें मुख्तलिफ जो है वो इसके पॉइंट हैं, ज़ीरो से लेके ए तक जो है वो प्रोपोर्शनल लिमिट है, ज़ीरो से लेके बी तक जो है वो ElasticLimit है, ठीक है, और इसको yield point भी कहा जाता है, यानी वो टर्निंग पॉइंट है जहाँ पे ElasticLimit ख़त्म हो जाती है और प्लास्टिक वाली लिमिट जो है वो शुरू हो जाती है, ठीक है। यहाँ तक बॉडी जो है वो ओरिजिनल शेप में वापस आएगी, लेकिन इसके बाद बॉडी अपनी ओरिजिनल शेप में वापस नहीं आएगी। तो पॉइंट बी से लेके सी तक जो है ये अल्टीमेट tensile stress है, ठीक है। अगर उसके बाद भी आप उस बॉडी को मज़ीद खींच रहे हैं तो ये एक पॉइंट ऐसा आएगा कि बॉडी जो है वो फिर ब्रेक कर जाएगी, इसको फ्रैक्चर पॉइंट जो है वो कहा जाता है, ठीक है। तो अब यहाँ पे कुछ और मटेरियल हैं जिनको हम डिस्कस करेंगे। जिन मटेरियल में ये सी और डी पॉइंट जो है वो ज़रा जल्दी आ जाता है, यानी सी के बाद फ़ौरन डी पॉइंट आ जाता है, यानी PlasticLimit के बाद फ़ौरन फ्रैक्चर वाला पॉइंट आ जाता है, यानी बॉडी जो है वो अपनी प्लास्टिसिटी को इतना ज़्यादा नहीं जो है वो कर सकती। जैसे ही आप थोड़ी सी भी ज़्यादा फोर्स अप्लाई करते हैं या उसको ज़्यादा खींचते हैं तो बॉडी जो है वो टूट जाती है। तो ऐसे मटेरियल जो है वो ब्रिटल सब्सटेंसेस होते हैं, just break after the PlasticLimit, ठीक है, यानी PlasticLimit के आने के थोड़ी देर बाद फ़ौरन जो है वो टूट जाते हैं, तो इनको जो है वो ब्रिटल सब्सटेंसेस कहा जाता है। इसमें हमारे पास जो है वो ग्लास, हाई कार्बन स्टील जो है ये इनकी एग्जांपल्स आ जाती हैं, ठीक है। लेकिन कुछ मटेरियल्स ऐसे होते हैं जो इस लिमिट के बाद जो है वो जल्दी टूटते नहीं हैं, यानी आप फोर्स अप्लाई करते हैं तो वो जो और मतलब इतनी जल्दी जो है, यानी सी के बाद ये जो डी वाला पॉइंट है इतनी जल्दी नहीं आता, प्लास्टिक deformation उनमें रहती है टूटने तक, फ़ौरन वो नहीं टूट जाते। एक तो मटेरियल वो हो गए ना कि जिनमें जितनी इलोंगेशन होनी थी हो गई, लेकिन जैसे ही उसमें जो इलोंगेशन वाली लिमिट आई वो फ़ौरन टूट गया, तो वो ब्रिटल हो गए, ठीक है। टेंडेंसी टू ब्रेक, फ़ौरन यानी उसमें मतलब ब्रेकेज आ गई, फ़ौरन टूट गया। ग्लास वगैरह इस तरह के मटेरियल है। लेकिन कुछ मटेरियल जो है वो पतले होते जाते हैं, लंबे होते जाते हैं, लंबे होते जाते हैं, लेकिन जल्दी टूटते नहीं हैं, ठीक है। यानी ये सी के बाद जो डी पॉइंट है इतनी जल्दी नहीं आता, इतनी जल्दी मतलब नहीं आता, फ्रैक्चर पॉइंट इतनी जल्दी नहीं आता, तो वो कहलाते हैं डक्टाइल सब्सटेंसेस, ठीक है। Undergo plastic deformation until they break, ठीक है। तो इनमें आ जाते हैं lead, copper and wrought iron are ductile, ठीक है। ये देखें लेड और कॉपर हैं, आप इनको जितना मर्जी कूटी जाएं, ऊपर से ऐसे फोर्स अप्लाई करी जाएं तो जल्दी टूटते नहीं हैं, बल्कि लंबे होते जाते हैं, पतले से होते जाते हैं, लेकिन इतनी जल्दी टूटते नहीं हैं, ठीक है। तो ये वाले जो है वो मटेरियल क्या हो गए, डक्टाइल जो है वो मटेरियल, ठीक है। तो इसकी बेस पे आपने इलास्टिसिटी के बारे में भी आपको कुछ इन्फॉर्मेशन मिल गई, जो plastic behavior है वो भी, उसके बाद वो कौन से मटेरियल हैं जो ब्रिटल होते हैं और वो कौन से मटेरियल हैं जो डक्टाइल होते हैं, ठीक है। ये आपका काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपने इसको अच्छे से तैयार करना है। और ये सारे पॉइंट और इसमें जो पॉइंट्स हैं ये शॉर्ट क्वेश्चन के हवाले से भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि ब्रिटल सब्सटेंसेस कौन से होते हैं, अल्टीमेट tensile stress जो है वो कौन सा पॉइंट है, या प्रोपोर्शनल लिमिट क्या होता है, या हुक्स लॉ जो है वो मतलब उसको डिफाइन करें। तो ये इस पॉइंट ऑफ व्यू से ये लेक्चर जो है वो इम्पोर्टेंट है, तो आपने इसको ज़रा अच्छे से जो है वो समझना है, ठीक है।